नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राहुल जैफ लीगल लीगल चैनल में आपका स्वागत करता हूँ मेरे कमेंट सेक्षन में कई बार कई महिलाएं भी और पुरुष भी लड़कियों के पक्ष में आकर कमेंट करते हैं और उनका एक कमन जो स्टेटमेंट होता है मतलब एवरेज में अगर उनका निकाला जाया तो कमन स्टेटमेंट उनका ये रहता है कि जरूरी नहीं है कि हर बाल लड़किया ही गलत होती है लड़के भी गलत होते है एकदम सही कहते हैं वो लोग कि लड़के भी गलत होते है ऐसा नहीं है कि लड़के अपने पत्नियों को नहीं मारते चाटा नहीं मारते, घूसा नहीं मारते, लाते नहीं मारते उन पे चीकते नहीं है, चिलाते नहीं है, सब कुछ होता है, गरस्ती में सब कुछ होता है, ये भी सही है कि पत्निया भी अपने पतियों पे ऐसे तीखे कटाक्ष करती है, कई बार बहुत पर्सनल कटाक्ष कर देती है, कई बार पती का मूड नहीं होता है, तो उस पे चल पर पुरुष भी होते हैं, बलातकार की शिकार हमेशा महिला ही नहीं होती, पुरुष भी होते हैं, पर क्योंकि ऐसे पुरुष को नकारा समझा जाता है, जो कि समाज में जाकर ये कहे दे कि मेरा बलातकार हुआ है, वो अपना दर्द तक नहीं बता सकता, कितने ही कम केस दर् पर अगर हम इस पे गौर करें, तो यहाँ एक हकीकत बहुत बड़ी निकल कर आती है, जो कि ना मेरे घर से आई है, ना किसी लड़के के घर से आई है, यह आपको संरक्षन देने वाले कानून के रक्षा करने वाले, सम्विधान की रक्षा करने वाले मानिनिय सुप्रीम कोड के तरफ से जारी किया गया NCRB द्वारा डेटा है, जिसमें 99% केस लड़कियों द्वारा जूटे लगाए गए हैं आज तक, इसलिए कई सालों में यह जो रिजल्ट है, 90% प्लस रा है, और यही स्तिती बलातकार के केसों में भी है, तो फिर हम क्यों लड़कों के पक्ष मे वीडियो नहीं बनाएं, और क्यों लड़कों के पक्ष में बनाएं, अच्छा, ये भी एक बात है, कि आदे से जादा केसे में मार बिटाई तो हुई होती है, ऐसा नहीं है कि पती ने मारा नहीं होता, चाटा नहीं मारा होता, या सब चीज़े छोड़ दीजे, गाली नही पर क्या महिला मा जाके बोलती है कि मैंने मेरे पती कोकसाया था, क्योंकि जबान में बड़ी ताकत होती है, इतना तीखा बोल देती हैं कई बार, इतना पर्सनल जगह पर अटाइक कर देती हैं कि आदमी के पास वो शमता नहीं है, वो विलक्षनता नहीं है, वो हाथ उठ तो ठीक है, गलत हुआ है, मारा है, सबर रखना, शक्ति का परिचायक है, शक्ति की उपासना है, जिसके जादा शक्ति है, उसे सबर उतरा ही रखना होता है, ये सही है, पर हकीकत यह है, कि अगर चांटा मारा है, तो फिर आप जाके दहीज का case क्यों लगाती हैं, उसके बा और आपके पास एक जो छूट है कि सरफ आपके कहदेने भर से केस लग जाता है, इसका बड़ा बेजा फायदा उठाए जा रहा है, तो दोस्तों, यही आज के वीडियो का content होने वाला है, कि गलत का जो इस्तमाल कर लेती हैं, आपकी भीवियां, उसको कैसे मरोड कर उनहीं के लिए एक हधियार की रूप में इस्तिमाल किया जाए, यह matter है आज के वीडियो का, तो क्योंकि हम भी चाते हैं कि जितना आप dependency खतम करें, वो तब ही खतम हो सकती है, जब आप educated होंगे, हम courses चलाते हैं इस चीज़ के लिए, main course है, जिसके अंदर अलग-लग हमारी packages होते हैं, आप वो courses जोइन करके अपने आपको update कर सकते हैं, बहुत लोगों को फायदा मिला है, जबर्दस फायदा है, और सबसे बड़ी बात कई लोगों के cases खतम हो चुके हैं, या होने वाले हैं, और इसी वज़े से उनका time बहुत बचा है, लग-भग 100 की scale पर अगर मानें, तो सर जरुत में आपको किसी सला की जरुबत होती है, तो अगर आपको अच्छी सला लेनी है, तो यहाँ पर वाटस अप नमबर स्क्रीन के उपर दिख रहा है, इस पर बकायदा सिर्फ message करें, call मत कीजिए, call नी उठाएंगे, और message के थुरूई आपको appointment मिल जाएगा, फिर बात कुछा हिसाब लिखा जाता है, कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं, इनको pumping भी की जाती है, अच्छी तरह से, कि भाई, आप तो मैडम लिख दीजे, ये पैसा तो मैं चुटकियों वसूल करा दूँगा, कुछ नहीं पता होता है लड़की को कि ये कभी नी मिलता, कोड का का है, इसलिए दहेज के केसे फॉल्स जा रहे हैं आजकल, क्योंकि बात तो मार पिटाई की होती है, पर तमाशा पूरा किया जाता है आप लोगों की तरफ से, मतलब ये holiday package, 498, 125 और DV और ये सम मिला कर जो आप देते हैं, इसमें एक छोटी से लाइनवार लिख दिया किजी न आपके मन की जो बेमानी उसको कोट को बताईए, फिर देखे आप केस जितके बतादें तो, फिर देखे आप अगर जेल नहीं जाएं तो, तो ऐसा ही कुछ करती है, पत्नियां बड़ा चढ़ा कर 50-50 लाग रुपया, 25-25 लाग रुपय का खर्चा बताती है, पत्नियों कपड़ों में पत्ती के घरवालों में भेजा, वैसे वो उसको लेकर आ गए, और अगर किसी ने छोटा-मोटा खर्चा किया भी है, पांत-दस लाग का रुप वहां पर बड़ा चढ़ा कर बता रहें, तो ये सारी जो चीजे हैं, इन सारी चीजों का आप बड़ा अच्छ किये, आप खर्च किये, तो या तो वो उनलाइन होने चाहिए, उनलाइन का वैसे तो जमाना है, पर उनलाइन अगर नहीं है, तो नहीं किये होते हैं, क्योंकि वो रहे व्यक्ति अपनी अगोशित आए, अपनी काली कमाई का खुलासा कर बैठा है, कोट के रिकॉर्ड में, वो भी सरकारी रिकॉर्ड में, जिसको कल वो अपिस मुकर नहीं सकता है, क्योंकि 498 ए, शपत पत्र के साथ दिया जाता है, एफिडिविट के साथ दिया जाता है, बात समझ में आ रही है, अब क्या कह रहा हूँ, फिर समझ लीजिए, किसी ने अपनी काली कमाई, काले पैसे को, जिस पर टैक्स नहीं दिया गया है, उसको बकायदा घोशित कर दिया है, अपनी अगोशित आए को, इस अगोशित आए के लिए आप टैक्स इविशन पिटिशन, जिसका एक फॉर्मेट हम लोग देते हैं, पेड होता है, फ्री के लिए मताईएगा, बहुत मिनि देने से पहले आपको करना क्या है, उसको देने से पहले इंकम टैक्स इपाक्स से संबंधित व्यक्ति की आए की डिटेल आते है, आपको 78 ठाइच वाथा आपको मांग नहीं चाहिए, वो डिटेल जब मिलती है, तो कि पिता जी में और शेविए निसु कमा हो गाने, उन्य चीज आपके favor में जा रिए बंगवालिया फिर उस tax evasion petition के साथ उसे attach करें इस सरकारी record को जो उन्होंने अपने 498 अब बायान में लिखा है और बेसे सभी जानते हैं कि पतनी की शादी जो की थी वो आपके सरसुर साब ने की थी तो वहाँ पर उसको attach करें और वहाँ पर पहुंचा दीजिए हो गया आपका काम उसके बाद RTI द्वारा follow up लेना शुरू कीजिए कि क्या हो रहा है मेरी application पे कहां तक कहां क्या क्या मुवमेंट्स हुए है किसके income tax department के यहाँ पर RTI लगानी है हर 20 दिन से लेके एक मेने के gap ने दो बार के बाद अगर आपके RTI का proper जवाब नहीं आ रहा है तो आप appeal में जा सकते हैं second appeal पर आप हर जाना ले सकते हैं RTI के proper जवाब नहीं देने पर अधूरा जवाब देने पर जो भी पुछा गया है इसके आगे भी रस्ता है अगर income tax department आपके लिए कारवाई नहीं करता है तो आप हमसे संपर करें counseling में हम आपको बताएंगे इसके आगे का रस्ता क्या होता है काम तो करेगा income tax department आपके लिए अब आती दूसरी बात दूसरी बात यह है कि income tax department से जो RTI से पहले आपने tax division petition लगाने से पहले जो record आपने अपनी पत्नी के पिताजी के आये का निकाला उसके अलावा आप court को संबन कर सकते है court द्वारा संबन कर सकते है section 91 CRPC में किसाब इनके जो account details है पिताजी के मांगे जाएं और अगर ये नहीं दे रहे हैं तो फिर ये अपनी आयका ब्योरा court को दे जो भी अब तक इनकी आये हुई है जो खर्चा हुआ है वो सारा लिखित में दे 50 लाग रुपे लिखने से कोई नहीं होता है उसमें क्या-क्या खर्चा हुआ कहां का खर्चा हुआ उसका ब्योरा लागे दे आदा दुरा ब्योरा लाए जाएगा उस पे दावा पेश करें और बकायदा उसके उपर आप अपना objection डालें और लड़ना शुरू करें कि इसके अंदर तो ये खर्चा बता नहीं पारे आयका स्त्रोथ क्या ये बताएं इधर यहां से वो फस रहें उधर वो टैक्स इविशन पेटिशन के दूप फस रहें और एक बाद ध्यान रखिएगा तो इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने उतना माफ कर दिया बाकी का जो पैसा था साड़े आठ लाग रुपया उसके ओपर उन्होंने पैलेंटी चार्ज की 100% हालें कि उन्होंने आगे का भी टैक्स जोड़ा पर लास्ट में उनके वक्त देखके उनकी परिस्तिती देखके उन पे रहें की गए और सेटल्मेंट के नाम पे उन्हें साड़े तीन लाग रुपय फिर भी टैक्स देना पड़ा केस खतम करनी की उनकी पूरी मन्शा बन गई इच्छा खतम होगी केस लगने की उस को पीछे से देखे जाके तब आपको पताई मैंकी जुटा बहुत दौर्धरा होता हैاز बहुत खुर्ड़ा होता है उसको कहीं से भी करे सकता है वह अपनी स्मूधनेस नहीं लेके आता है पर आप क्या करते हैं? आप बस सुनेंगे तो लड़की की, जब आपको किसी बेवकूफ, जलाकार ने कह दिया, कि सुनेंगे तो लड़की की, कानून लड़कियों के लिए बना है, जट साथ तो आपकी बात मानेंगे नी, अरे मत मानने दो न, यार, मत मानने दो न, ये बात सुनकर जब आप कोट म के साथ खड़े रहने के अंदर कष्ट किया है कानून जो कहता है उसके साथ खड़े रहे हैं काफी लोग तो मुझे अब यह भी कहने लगए कि यूट्यूबर्स बताते हैं मेरे समय जितने भी यूट्यूबर्स है जो भी बताते हैं काफी जो सलाकार है वो कहते हैं तो सब ब रोद करिए या फिर ऐसे आत्मी को हटा दीजिए अपने केस से जो इस तरह की असत्य दली ले दे रहा है या तो उसे केस रणना नहीं आता या उसकी नियत साफ नहीं ही बुद्दे की बात समझे दोस्तों हाकिकत यह है जादा अच्छा है अगर इतनी परेशानी आ रही है त कोट के अंदर आपके सारी कारवाई है ब्लॉक करा रहा है बाद में बता लगता है रसीद भाड़ के बगड़ा दी आपका केस फेल होगा तो बैटर है कि अपना केस को सही तरी किसे लड़े तो आज केस मैटर को इस तरह से यूज़ कीजिए और अकेले में कर लिजिए किस सारे केस में सेटलमेंट की पोजिशन आ जाएगी विदाउट स्पेंडिंग अ सिंगल पैंगी एक रुपया खर्च किये बगरी यानि आपको सामने वली पार्टी का जूट जब आप सामने लाने लगोगे उधरने लगेगा केस तो वो भगेंगे अपनी धोती लूंगी ब कमेश करके जाएगे क्या सिखा अचके वीडियो से और क्या करने वाले हैं इस वीडियो को देखने के बाद शेर कर दिजए उन लोगों को आपकी तरह ज़रूत मन्द हैं यहां सब्सक्राइब कर में दबाके जाहिएगा और बगल वाली जो घंटी इसको दबाएंगे, all का option आएगा, मेरे regular videos आपको मिलते रहेंगे, साथ में आप खुश रहें और अपने cases को जल्दी जीतें, ये मेरी दुगा है, थाइंकिए.